चलिए दोस्तो हम बात कर रहे थे CPCT के अंतरगा जो प्रिवियस एर के कोश्चन है जो की प्रिवियस एक्जाम में आये हुए है उनको हम यहाँ पर डिसक्स कर रहे हैं और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हम MCQ लेते हैं उसका आंसर जो है अल्रेडी दिया होता है उसस संबंदी जो भी कोश्चन बनने वाले रहते हैं उनको हम यहाँ पर डिसक्राइब करते हैं तो चलिए आगे हम देखते हैं इसके पहले हमने दो पार्ट देख चुके हैं उनको इद्धी आपने नहीं देखा तो उनको आप देख लें ताकि आप जो है सारी चीज़ों को सकता है ठीक है या फिर आने वाले एक्जाम में 2019 से भी आ सकता है क्योंकि MS बाट का 2019 बर्जन भी अभी वर्तमान में रणिंग मॉट पर है ठीक है तो 2016 से पूछे या फिर किसी भी बर्जन से पूछे आपके दिमाग में रहना चाहिए तो जैसे मैं यहां पर बता दूँ आ पहले हम कोश्चन देखते हैं 2016 के संदर में जो कोश्चन मारक है उसके स्थान पर उप्युक्त विकल्प भरे ठीक है तो यहां पर है देखिए हम देख सकते हैं यहां आपको कैप्स से लोवर केस और जो लोवर केस से कैप्स में बदलने की सुविदा के जो करम है यानि कि सबसे पहले देखिए यहां पर लगा है हम ना यहां चे राज कारा वर अट ए मिले काल की जो सबसे नगा है नि united कर लेते हैं और यहां से हम सबी चाहते हैं सो कर लेते हैं आप यहां सकते हैं आगर हम ट्वाटा यहां तो home tab में जाने के बाद आप देखिए, font में जाने का बोल रहा है, यानि की group है, तो group क्या है, clipboard है, font है, paragraph है, style है, और editing है, तो हमको जाना कहा है, font में, आप font में जाएंगे, तो मिलेगा कहा ही, आप देख सकते, देखिए, यहाँ पर change case में, और change case में आपको कितने प्रकार के case मिल रहा है, एक मिल रहा है sentence case, एक मिल रहा है lower case, एक मिल रहा है upper case, एक मिल रहा है capitalize each bird, और एक मिल रहा है toggle case, तो हमको जाना यहीं था, तो क्या करम था, होम के बाद हम गाए, font में, font के बाद change case में गाओ, change case के बाद toggle case में जा सकते हैं, या फिर कोई अन्य में, तो हमसे पुछा गा था toggle case, तो right answer आपका क्या होगा, font होगा, ठीक है, तो इसी इसाफ से यहाँ पर देखिए, हमारा जो right answer सार हो, font है, इसके अलाबा, आपके पास में और कुछ option और दी है, देखिए, यहाँ पर paragraph दिया है, style दिया है, editing, तो जबकि paragraph में बात करें, तो यहाँ पर आपको alignment option मिलते हैं, तो हम जाकर देख लेते हैं, देखे, paragraph बाले section में जाओगे, तो आपको देखिए, alignment बाले option मिल मिलता है, border मिलती है, sorting मिलता है, indent मिलता है, मतलब जो increase indent or decrease indent मिलता है, उसके अलाबा, आपको bullets and numbering मिलती है, सारी चीजे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखे, soya height करने का यह option मिलता है, जो की space होते हैं, उनको यहाँ पर so करता है, इन सबी चीज़ों को हम paragraph में देख स इसके लाबा, style की बात करें, style के सारे format मिलते हैं, editing में आपको find, replace, go to, select all देखने को मिलता है, clipboard में आपको paste, cut, copy और format painter देखने को मिलता है, तो इन सभी को आप ध्यान में रखिए, तो आपको आने वाले जो भी question है, वो सभी आपको बन जाए, तो हम देखे, यहाँ पर हम गित किया जाता है, तो हम देख लेते हैं, यहाँ पर जिसे हम यहाँ पर चलते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आप चलोगे, तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, इसमें आपको जो है, क्या दिख रहा है, L टाइप दिख रहा है, मतलब क्या दिख रहा है, एक L टाइप दिख है तो आप देख सकते हैं एकल ट्रुण यनी single triangle आपको देखने को मिलता है कहां पे जब हम right margin में कहीं पे देखते हैं क्लिक करते हैं तो देखिए L टाइप को बन जा रहा तो एकल टिकोण आपको देखने को मिलता है ठीक है अगला जो है MS Word 2016 में 0.5 line spacing कैसे प्राप्त किया जाता है तो देखे पहले तो मैं बता देता हूँ line spacing जैसे मैं मान लो यहाँ पर कोई text लेखे आ जाता हूँ ठीक है तो text हमने लेखे आ गए यह text है मान लीजे अब text में अभी देखे line spacing 1 है तो आप कहां जाओगे home tap के अंतरगर परग्राप में जाओगे और परग्राप में जाने के बाद आपको देखे line spacing देखने के मिल रहा है तो यहां से आप 1.0,1.15 इस प्रकार आप manage कर सकते हैं और यहां जाओगे line spacing option भी दिया है line spacing option में आप देखे यहां पर multiple करने के बाद आप क्या कर सकते है 0.5 यहां पर कर सकते हैं तो इस प्रकार आप देखे कहां से गए home में paragraph में line spacing में जाए ठीक है यहां देखे paragraph ग्रूप के अंतरगर जाना हमको कहां पर line spacing पर तो वही हमारा यहां पर right answer है ठीक है इसके अलाबा जो msbird 2016 है उसमें page break जो है लाने के लिए कहां पर click करना पड़ता है मतलब कहां जाना पड़ता है जिससे की जो है page break हो जाता है तो page break कैसे होता है देखे मान लिजिए यह हमारे पास में एक paragraph है और दूसरा paragraph यह है यह दोनो paragraph को हम एक page में रखना चाहते हैं और बांकी को हम next page में रखना चाहते हैं तो कैसे जाएंगे देखे हम जाना पड़ेगा insert में और यहां आपको देखे पहले ही गुरूप में page में दिया है page break जैसे हम page break पर click करते हैं तो हमारे पास में एक page में only दो परकार बचे हैं और बाकी के दूसरे जो है वो अगले में चले गाए और एक और page break कहां से करते हैं अगले हम यहां लेऊट में जाते हैं और देखे ब्रेक करके दिया है यहां पर page break option लीथी दिया है एक यहां पास में पर यहां अंसर होगा home में नहीं रहता है, view में भी नहीं रहता और zoom option सारी चीज़ देखने को मिलती है, reference में आपको put not, end not, सारी चीज़े देखने को मिलती है अगला जो है, msbird 2016 में replace command icon कहां दिखाई देता है, तो replace command हम देख लेते, देखे, home में चलते हैं, home में आप देखोगे, editing, editing में आपको find, replace, go to देखने को मिलेगा, select all, तो कहां देखने को मिलेगा, editing, तो यहां देखे, editing किसके अंतरगत है, editing है, home tab के अंतरगत, insert में तो आपक कहां मिलता है, replace, यह मिलता है, home tab में, अगला है, निमली खित में से कोन सा effect, impact printer है, कोन सा impact printer है, तो देखे, impact printer और non-impact printer, दोनों में बता चुका हूँ, पहले, impact का मतलब होता है, जो प्रभाव, मतलब जो सोर करते हैं, या फिर जैसे आवाज जो आती है, यानि कि impact, यानि कि जो किसी stroke के दौरा जो है, प्रिंट करते हैं, उसे बोलते है, impact printer, और जो क्या करते हैं, laser क्रिवनो या फिर ink का प्रियोग करके, यहाँ पर प्रिंट करते हैं, उनको बोलते है, non-impact printer, जैसे कि non-impact printer में laser printer आता है, inkjet printer आता है, LED, और यहाँ पर dot matrix बचा तो यह आता है, impact printer म इसके अलाबा, drum printer, line printer, decibel printer, यह सभी dot matrix printer की श्रेणी में, यहने कि impact printer की श्रेणी में आते हैं, आप देख सकते हैं, printer एक प्रकार की output device है, hard copy output device, ठीक है, जो क्या करती है, CPU से जो भी output आता है, उसको कागच पर print करके देती है, ठीक है, और यहाँ देखिए, मैंने जो printer है, printer क सारे प्रकार आपको पहले बता चुका हूँ, इसके पहले, तो आप उनको भी देख सकते हैं, चलिए, printer एक खालिस्थान device है, printer एक प्रकार की hard copy output device है, यह भी हमने देख चुके हैं, तो यहाँ पर आपका answer क्या होगा, output device, input में आपको mouse की word, joystick, इन सभी चीज़ों देखने म मिलता है, internet provider, ISP जिसे बोलते हैं, internet service provider, ठीक है, यह printer है, इसके अलावा हम देख सकते हैं, हाँ देखे, webcam की बात की जा रही है, तो webcam जो है, next हमारा देख सकते हैं, webcam मतलब होता है, जो वीडियो camera होता है, अब वीडियो camera जैसे अगर बात करें, हम कोई camera होता है, उतसे क्या हो फोटो ली जाती है, परंतु webcam क्या करता है, हमारी live video, हमारी जो live activity है, वो यहाँ पर भेजता है, कहीं भी सामने जहां हम बात कर रहा है, तो देखे, वास्तविक समय में, internet पर जो वीडियो दिखाने के लिए किसका यूज़ किया जाता है, ठीक है, बाकि text का तो, text हम जो हम range, खालिस्तान मतलब जो है, केबल खालिस्तान तक होती है, देखे, रेंग तो बहुत ज्यादा होती है, परंतु यहां तक हम यूज़ कर सकते है, 15 किलो हर्ट तक, ठीक है, तो यहां इसका अंसर आप देख सकते हैं, जो FM है, यहां यहां देखे, FM हैंने की frequency modulation या ब्रोड कस जीसे बोलते जिसमें 88 से लेखे 108 मेगाठ जो है इसके अंतरगत दो सो किलो हार्ट जो है असाइन की जाती है परंतु यूस करने की जो है आईडियो म्यूजिक के अंतरगर जो bandwidth यूज करने की वो मातर 15 kHz है तो इसका अंसर भी क्या होगा 15 kHz है यानि 15 kHz यहां देखने को मिलता है MS Word 2016 में font account drop down जो सूची आती है उसमें देखिए यहां पर एक drop down list खुलती है जिसके अंतरगर बहुत सारी चीजों होती है यानि की 8 से लेखे 72 तक यहां complete रूप से देखने को मिलता है तो हमारा आंसर तो 72 हो जाएगा हम देख लेते चलकर यहां हम MS Word में चलकर देखेंगे तो हमको देखने को मिलेगा देखें यह MS Word में आपको यह list दिख रही है drop down में तो 8 से लेखे 72 तक तो दिख गई पर आप से यह question भी पुछा जा सकता है जैसे मान लीजिए यहां लिखता हूँ SSW और इसको मैं बड़ा करता हूँ जैसे मैंने इसको यहां पर इसको select करा और इसको बड़ा करा यहां इससे भी बड़ा कर सकते यह वाले से तो आप देखिए है 72 से उपर पहुँच गा तो कहां तक जाएगा यह जाएगा आपको ध्यान में रखना 1638 ठीक है तो maximum जो font की जो value है वो कहां तक होती है 1638 ठीक है तो यह भी आपको ध्यान में रखना है कहां मतलब MSBird में यह छोटा करके देख लिए यहां हम दे देते हैं 100 ठीक है तो यहां answer क्या होगा 72 और maximum अगर पूछा जाता है 1638 ठीक है तो यह भी answer आपको ध्यान में रखन करने के लिए कुन सा shortcut use कि जाता है control के साथ में जैड यानि की answer है और control के साथ यू का मतलब होता है underline ठीक है control के साथ यू दवा है मतलब underline control के साथ by दवा है यानि की redo जो काम undo के दौरा किया गया है वो redo कर देता है और alter u का यहां पर कोई मतलब नहीं होता चलिए मैं आपको दिखाता हूं जैसे यह text select है और control के साथ अगर मैं क्या दबाता हूं z तो वो वापस चला जाए ठीक है यहां इसको वापस कर देते हैं चलिए किसी और text पर करके देखते हैं यहां इस पर करके देखते हैं और यदी में control के साथ बी दवाता हूं यह सारी चीज़े, shortcut shortcut आपको देखने मिलेगी या control के साथ f दवाओ तो find आता है control के साथ h दवाओ तो replace आता है control के साथ a दवाओ तो select all आता है तो यह सभी shortcut की आपको देखने मिलेगी ms-pad में तो इनका भी आप ध्यान रख सकते हैं इसके अलाबा एक बहु इसतर यह मांग पाता है जिसे हम बोल करूँ तो outline label कहां पर दिखाए देगा आपको outline label view के एंतर गद रहता है तो view में हम चलते हैं और view में देखिए आपको read mode देख रहा है प्रिंट layout और बैव लियाओ तो तीन मुख्य वियू हो गए इसके लाबा outline label आपको दिख रहा है तो outline में हम जैसे click करते हैं तो आप द दिख रहा body text मतलब normal तो label one का मतलब होता है heading one उसके अलाबा हम चलते हैं यहां पर और इसको कर देता है heading two तो देखिए आगे किसा क्या है यानि कि हम लिख सकते हैं यह computer ठीक है यह computer लिखे इसके अलाबा नीचे करें हम तो head label three कर सकते हैं तो मतलब range यानि कि यह सब से top पर ह यह second number पर यह third number पर तो इस प्रकार कहां तक जा सकते हैं एक संसा में जैसे कर्मचारियों का label होता उसी प्रकार outline में 9 लेवल तक यहां देखने मिलता हो और दसवे महां जाएंगे तो यहां पर आपको देखने मिलेगा 9 ठीक है समझे होंगे आप outline level कितने होते हैं 9 होते हैं अगला histogram समिकरान यह image के लिए होता है ठीक है उसके लिए image की तीब्रता बढ़ाने के लिए तीब्रता मतलब उसका contrast बढ़ाने के लिए एक तक्नीक है तो यहां पर सकांसर भी होगा contrast ठीक है तो आप देख सकते हैं यहां पर हिस्टोग्राम इकिलाइजेशन है image के histogram का उप laser printer खालिस्तान को उप्योग करता है तो देखिए मैंने बताया था जब impact printer की बात करें तो वह आवाज करता है ठीक है जो impact करने यानि कि जो stroke करने के दौरान वह print करता है परन्तु जब बात करें हम देखिए यहां ribbon को उप्योग करता है ink cottage जो है स्याही बाले printer जो आते inkjet उस लेजर printer में toner यानि कि जो स्याही होती है वह सुखे powder के समान होती है सुखे powder जिसको हम क्या बोलते हैं यहां पर toner बोलते हैं तो toner को उप्योग करता है आप यहां इसकी working भी देख सकते हैं जैसे मानलो paper tray में आप paper फसा है तो paper घुमते हो जाएगा फ्यूजर के दौरा यहां टोनर निकालेगा और इसमें छापकर आगे देखें ड्रम असेमली इसको बोला जाता है फोटो यहां से paper निकल कर आगे जाएगा ठीक है laser unit है laser से यहां जाएगा जो टोनर प्रिखलेगा और नीचे जाकर कागच पर छपेगा कागच पर उसी स्थान पर छपेगा जहां पर इसको instruction मिला है और पेपर इस प्रकार exit हो जाता है ठीक है तो यह laser printer की working method है और आप देख भी सकते laser printer आपको इस प्रकार के देखने मिलेंगे कागच देखें यह पूरा pack model है यह इसका working हमने खोल कर देखें ठीक है laser printer के अगर बात करें तो यह non impact printer की शेर्णी में आता है और computer system में 1970 के दसक्स इसका उप्योग हो रहा है ठीक है manframe computer में उप्योग होते थे 1980 में laser printer का मूल जो है इसे toner बोला जाता है तो यह सारी चीज हमको देखने को मिलती है अच्छा इसकी प्रिंट जो है quality 300 से लेकर 600 dpi dot per inch तक देखने को मिलती काफी अच्छा प्लास्टिक कागाज इन सभी चीजों में जो है वो print करने की capacity यहां पर देखने को मिलती है laser printer में चलिए आगर देखने bracket के अंतरगत भरना है से संबंदित क्रिप्टोग्राफी प्रणाली को आम तोर पर stream सिफर और block सिफर यह जो इनक्रिप्शन की प्रणाली है इनके रूप में बरगिकरत किया जाता है तो सबसे पहले तो encryption जानना पड़ेगा क्या है जैसे मान लीजिए एक email भेजे आपने और सामने वाला जो है प्राप्त करने वाला है यह प्राप्त करने वाला तो दीखी बीच में बहुत सारे माध्यम यानि इंटरनेट से होकर गुजरेगा अब इंटरनेट से होकर गुजरेगा तो कोई unauthorized person आपकी email को चुरा कर गलत उप्योग कर सकता है तो उसी से कर देंगे तो प्लें टेक्स को एक सिक्रेट टेक्स में कर जाना यानि कि उसको बोलते हैं सेपर टेक्स सिपर टेक्स इसको बोला जाता है और जब रिसे जो प्राप्त करता है उसके पास लाना उसको या प्राप्त करना उसको यह देखना है तो उसको डिक्रिप्त किया जा तो यह secret key के दौरा जो है, इस zipper text को plain text में convert किया जाता है, जो key है इसके पास भी होती है और इसके पास भी होती है, तो यह देखने मिलता है, हमको सुरक्षित यहां पर पहुँच जाता है, तो secret, secret मतलब यहां secret key का उपयोग किया जा रहा है, तो answer हमारा secret key होगा, और जब zipper text की encryption है, मतलब एक coding है, जिसमें, क्या होता है, जो text है उसको plain text को, sapr text में convert किया जाता है, ठीक है, और यहां पर block को hyper, block को convert किया जाता है, इसलिए block shipper, और यहां sting shipper मतलब के वाल, एक white को plain text से सिपर टेक्स में convert किया जाता है इसलिए इसका नाम है stream सिपर और यहां पर 64 bit यह उससे ज्यादा bit को convert किया जाता है यहां 8 bit को ही convert किया जाता है यहां complexity बहुत ही simple यानि आसान होता है और यह बहुत कठीन होता है ठीक है तो दोनों के मद्द आप अंतर समझ जा है अब यह जो है यह दोनों ही encryption की विधी है इसलिए यहां पर cryptography पणाली जो secret की algorithm हो इसको stream सिपर और block सिपर के रूप में भी वर्गिक्रत किया जाता है उसके दो प्रकार हो सकते है ठीक है अगला जो है आप प्रेशन लेटेंसी का मतलब होता है काम करने के बाद जब जब हम दूसरा काम स्टार्ट करने वाले computer में तो दोनों के बीच का जो समय अब भी बच्ची हुई है यानि कि इसको खतम करे और इसको सुरू करें दोनों के बीच में जो आराम करें हमने या जो समय लगा हमको सुरू करने और एंड करने के बीच में उसको हम बोलेंगे यहां पर लेटेंसी तो इसका मतलब होता है देखी यह पर क्रिया प्रोसेस को रोकने और दूसरी प्रोसेस को सुरू करने में लगा समय अ है जैंनी कि आपने एंटर करे हो और एंटर करने के बाद खुलने तक के बीच में जो समय लगा था उसे रहुत है कभ़ी कभी लिए काफी प्रयास के जा रहा है जैसे मान लीजिए आप 4G की बात करें तो 4G काफी तेज चलता है परंति इसके बाद भी 5G और 6G आने वाले तो उनको भी हम देख सकते हैं यहां पर इसको कम करने में यहां पर सहायक होंगे फिर भी आप 5G कैसे कम करेंगे इसके लिए यह जो है एक प्रकार की unliskk stack है यहां देख सकते आप जैसे हवादν में आपको प्लेटर देखने को मिलती वैसे यहां बिंस इसके बिंचेस्टर में भी आपको दिस्क देखने को मिलता थीक है और इसको IBM के दौरा मतला IBM के दौरा उन्हें सो 73 में इंट्रुडूस किया गया था इसका मॉडल नमबर 3340 यानि कि 3340 आपको देखने को मिलता है इसको 30 30 30 यहां पर 30 30 राइफल जो ड्राइब है उसके नाम से भी जाना जाता है अगला जो है डेटा विजुलाइशन प्रोग्राम मतलब हम बात करें MS-AXL की ठीक है MS-AXL के अंतरगती होता है तो Business Intelligence Software डेटा संख्षेपन यानि डेटा को समराइज करने के लिए खालिस्तान option का उप्योग किया जाता है तो यहां पर पिवोट टेबल होता है पिवोट टेबल कैसे होता है हम open करते है Excel ठीक है और Excel में हम चलते हैं कोई भी यहां book open कर लेते हैं और देखिए हमने एक टेबल बनाक रखा है टेबल में आप देख सकते है सीरिल नंबर नेम कोर्स फीस है अगर हम इसमें से सिप पीजीजडीसी वाले देखना चाहिए तो हम फिल्टर चलाते हैं तो हम फिल्टर एडवांस रूप में चलाएंगे एडवांस कैसे हम इसको स देखने मिले हैं तो जैसे मान लीजी आप टिक करते हो ठीक है तो दो तो आगा है परन्तु फीस आपकी क्या होना चाहिए चाहिए कैल्कुलेट होना चाहिए तो यह देखिए सम बाले ओक्सन में पहुंचा दिया आपने और सीरियल नंबर आपका जो है यह से कर लिए अप आप कोई मौजूदा फाइल किस प्रकार खोलेंगे जो की अन्य विंडोज में नहीं क्विली सिम्पल सी बात कोई फाइल है जो selected है उसे दबल किलिक कर देंगे तो जो selected फाइल है उसके icon पर करके हम fine को खुल लेंगे तो यह आधिसका अंसर है जब और प्रोणोंब और प्रोग्राम का उप्योग करता है तो उन्हें कहां संघ्रहिद करता है। तो देखे जब working memory में काम चल सब्सक्राइब में उसमें डाटा रहेगा नहीं तो इलिट फटन उसमें आखर हमको आपना है तो सेक Pikachu सेप करना हैमे में यह packaging अढों टर्वं काम करती है सनी है अब ROM इस्थाई होती है जिसमें BIOS होता है P ROM होते है EEP ROM और EEP ROM होती है ठीक है तीन क्रेटीर और RAM भी बहुत सारे प्रकार की होती है CAS तो जो होती है RAM और CPU के बीच में काम करती है ठीक है और यहाँ देखे है SRAM DRAM और यह RAM की जो बर्जन है DDR डबल डेटा रेड बोल सकते हैं, DDR2, DDR3, DDR4 अभी वरतमान में चल रही है, ठीक है, इसके लावा सेकंडरी जो हार्ड डिस्क है वो टेटा को पर्मनेंट स्टोर कर निकले, जैसे हार्ड ड्राइब है, सॉलिड ड्राइब, USB थम ड्राइब, एच्डी कार्ट, CD, DVD, टॉपी डि ब्लूरे यानि की ब्लूरे जो डिस्क है वो खालिस्तान वीडियो को सपोट करते हैं, सिंपल से बात, अल्ट्रा एच्डी लगे हैं की HDR वीडियो, ठीक है, HDR वीडियो कहां सपोट करने हैं, और इसका फूरा नाम क्या है, हाई डाइनेमिक रेंज वीडियो, इसको बोला ज जानला सेंस है, या फिर कोई भी चीज आफ देखोगे तो उनको हम देख सकते हैं, बहुत सारी चीप उसमे लगी रहती है, जिससे एक ही चीज से बहुत सारी जानकारी मिल जाती है, तो वो होते है hybrid card, इसे smart card भी बोल सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, यहाँ बहुत सारी चारपकार की होती जिसमें से रेजिस्ट्यू टच स्क्रीन जो का अंसर होता है और इसमें डवा उसे चाफ़ी स्क्रीन इस का अंसर है यहाँ थे इंफराएड भी होती है और पॉड्यक्रीड कैप इसीट्यू से बसे बहुर 하지 उसकेwashकर बनाएंगे तभी काम करेगी घ्लास होता है इन्सुलेटर होता है। इस पे सब्सक्राइब होता है। तो यहां पर दूसरे देखें अप्टिकल सेंसर होता है। इधर भी लाइट इस्ट्रिप होता है। इमेज के किसी भाग को यहां पर क्लिक किया जाता है इंफरेट देखे एक ग्रिड बनी होती हमको होरिजोंटल वर्टिकल लाइट भीम आपको देखने को मिलेगा यहां पर प्रोजेक्टेट के पे कैपिसिटीव टच है वह आप देखे एलेक्टोड फिल्ड यहां देख सकत के एक बाइट ठीक है यहां पर आठ बिट बराबर एक बाइट होता वही किशन पूछा गयता और अगर 1224 वाइट अगर मिला दिया देख लिए सारी चीज आपको क्लियर हो जाएगी इंटरनेट के माध्यम से फाइल इस्थान आंत्रित करने के लिए खालिस्थान प्रोटोकॉल का उसके जाता है एक जगह से दूसरी जग है जैसे क्लाइंट से सर्वर की और अगर जहां फाइल को भेज रहे हैं या फिर एक जगह दूसरी जगह लाने के लिए यह देखिए इंटरनेट से जो मैसेज है उसको डाउनलोड करने के लिए इंटरनेट मैसेज एकसेस प्रोटोकॉल उप्योग होता है तो यह बहुत सारी प्रोटोकॉल होते हमारा FTP यहां पर राइट आंसर है निमली खित में से कौन सा चार निबल के बरावर होता है तो मैंने बताया देखे जीरो बन जो है बिट कहलाते हैं और अगर जीरो बन मिल्क है चार बन जाए चार बिट बन जाए यानि कि चार बिट बराबर के हो जाता है एक निबल हो जाता है ठीक है अब एक निबल होता है मतलब चार बिट होता है और यदि चार को चार में मिल्टिप्लाइ करें तो क्या हो जाएगे तो सिंपल से बात यहां सोलव बीट आजाएगा तो चार निबल के बरावर हो जाएगा ठीक है और आट वीट अगर हो जाती देख वाइट हो जाती जो कि हम देख चुके हैं है इस ट्रीम किए गए मीडिया सिनेरियों के मामले में खालिस्तान ट्रांस्विंसन प्रॉटोकॉल को यह इंनजरीयों Hang anticipating तो आप जादा जादा लोगों तक पहुचाने का यहां पर कश्ट कर सकते हैं ताकि आगे मैं जो है और अच्छी सीरीज यहां पर लाने का प्रयास कर सकूं आपके लिए ठीक है